अगर तुम अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हो तो कर क्या रहे हो भाई फटा फट से अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथी साथ इस वीडियो को भी लाइक कर देना एंड तक देखना विकाज रियाल मडरेट से लेके जो भी समर ट्रांसफर मार्केट अपडेट से तो में मडरेट पंडिट्स पर सबसे पहले मिल जाएगी और सबसे अक्यूरिट मिल जाएगी और यहाँ पर साथी साथ ट्रेंट अलेक्जांडर आर्नल को लेकी भी बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है तो उसके बारे में आपने डीटेल बात करेंगे अचा दूस्तों एक और चीज थी जो मैं जो तुम्हें बतानी थी मेरा जो इंस्टेग्राम हैंडल था ओफ मडरेट पंडिट्स वो इंस्टेग्राम ने सस्पेंड कर दिया तो तुम मेरे दूसरे अकाउंट को फॉलो कर दो वेदान फॉटबॉल दे लिंक इस इन डिस्क एक पूरे हफते के लिए लेन योरो ने वेट किया रियाओ मडरेट के लिए कि कोई रियाओ मडरेट का इंप्रूफड बिड आएगा फ्रों 25 तो 30 मिलिन ठीक है मडरेट जो है वो 30 मिलिन से जाधा पे करने को रेडी नहीं थी फर लेन योरो एंड उसके पीछे भी काफी स कर दिया फर लेन योरो जहां पर वो कहते हैं अगर तुमने मैंचेशन योरो अभी मूव नहीं करा वी विल नॉट लेट यू प्ले फर लेक्स सीजन तुम्हें 24-25 में खेलने का मौका नहीं मिलेगा एड उसके वज़े से एक बहुत बड़ी प्रॉबम आ जाती ही साधी सा तो शैथ से रियाल मुड़ेट निकार जाएगहा यह म कोडियां मुड़ेट याल मूरेट की एक बहुत ही स्टोंग पोशेशन नहीं रखी थी इन ये भी आजाता है, इसलिए Lenny Oro ने Manchester United को अप्रोच करा, इसलिए Lenny Oro ने Manchester United की डील को अगरी करा है यहीं पर मैं अब Real Madrid का stance तुम्हें समझाना चाहता हूँ जो कि बहुत ज़रूरी हमारा समझना Real Madrid, the reason why they did not touch up 50-60 million is first the player has not played in the Champions League बड़े performances Lenny Oro ने नहीं दिया in the Champions League, साथी साथ Euros में भी कोई performance या फिर कोई you know, as such competition में पाई Lenny Oro तो यह तो main exclusive reasons थे कि भाई, Madrid को 60 million टच नहीं करना चाहता had Lenny Oro had that experience of playing on those big stages Madrid चाहता सोची थी of you know spending 60 million on Lenny Oro साथी साथ दूसरा reason यहाँ पर यह एक और है जो निकल कर आ रहा है that is a financial aspect जो हमें समझना बहुत ज़री है Madrid ने Mbappé को free में sign नहीं करा है 9 figures को touch up करा है 9 figures means a lot of millions have been spent on Mbappé उसकी salary, साथी साथ उसका जो contract agreement है उसमें जो already उसको एक bonus जो Madrid को देना पड़ेगा of signing bonus वो भी बहुती बड़ी concrete reason बन जाता है of not being able to get Lenny Oro because यहाँ पर Madrid ने financials spend करे हैं बाई on players Jude Bellingham पर 100 million spend किया था not so long ago almost one year back Jude Bellingham को acquire किया गया था और 100 million उस player पर spend किया गया था तो उस player के भी जो एक तरीके से halves है installments है जिसमें Madrid pay कर रही है उस पर भी आपको मद्दे नजर नहीं करना चाहिए और तीसरा reason सबसे बड़ा यह है कि Andrej को भी acquire गया था अभी के लिए Andrej की deal 30 million की है but with bonuses, with clauses वो deal पूरी की 60 million की हो जाती है तो वहाँ पर भी Madrid ने काफी spend कर रहा है जिसके वज़े से Lenny Euro को acquire नहीं कर पाए थे अब defense एक ऐसी position है रियाव Madrid के लिए जहांपर Madrid ने उतनी investments नहीं करी है last जो investment करी थी that was of Edel Militao in the year 2019 जहांपर Madrid उसको ठाकतर ले कर रही थी और roughly about 45 to 50 million उससे पहले राफाइल वरान पे spend किया गया था back in 2011 जहांपर Madrid ने actually invest किया था एक centre-back पे और इसके बीचे काफी सारे reasons यह भी है कि Sergio Ramos की बहुत insane longevity चली till a very very good year 2021 साथी साथ रफाइल वरान ने भी 10 very good seasons देयर तो रियाव Madrid और साथी साथ आपने नाचो को चुना जो कि एक academy project थे एक academy graduate थे तो उस पे भी आपको कुछ expense नहीं करना पड़ गया तो इसलिए यह सारे reasons थे कि Madrid ने एक long term में अगर आप देखो इतने centre-backs acquire नहीं करे है but हाही में in the last 3-4 years Madrid ने David Alaba और Antonio Rudiger को sign किया as a free agent and both of these players have looked very very good Alaba ने although first two seasons में अच्छा perform कर रहा है but last season because of an ACL injury he could not perform वहीं पर मैं Rudiger की बाद बहुत हुआ तो first season उसका okay था but second season जो कि last season था that was very very good तो यहाँ पर Madrid बहुत strategically चल रही है Madrid अपने project के तह चल रही है Madrid पैसे बेफालतु में खर्च नहीं कर रही है which is a very very good sign Madrid के financials भी काफी stable लग रहे है तो यहाँ पर अगर आपको एक young centre-back मिल रहा है with a good 30 million option तो आप उसी को acquire करेंगे ना कि Lenny Eurow पर 60 million spend करेंगे however Lenny Eurow is a great project जो की शायद से next Rafael Maran बन सकते है Manchester United में he will bloom for sure and most likely यही कहा जा रहे है कि Leachah Martinez के साथ Lissandro Martinez के साथ उनकी centre-back pairing बनेगी अब interesting हुआ कि after the entire Enzo Fernandez situation जहाँ पर Leachah भी involved थे क्या हो पाता है but उस चीजों पर मैं बादशीत नहीं करना चाता that is a topic for some other day यहाँ पर अब दूसरा topic जो कि मुझे touch up करना है that is Trent Alexander-Arnold क्या realistically हम सोच भी सकते है of getting this player on board in the year 2025 it is possible ठीक है दोस्तों it is very much possible and उसके बीचे भी काफी सारे कारण है Jude Bellingham और Trent Alexander-Arnold काफी close friends है भाई तुम लोग को याद है 2017 में Danny Alvaz और Neymar काफी close थे जिसके वज़े से Neymar ने PSG move करा था ऐसे बहुत सारे चीज़े हो जाती है भाई at times जब एक certain place जो कि बहुत close friends होते है देखा है actually impact moves Vinicius Junior ने you know Jude Bellingham को messages बेज़ेते calls करेते close friendship बनाई थी close bond बनाई था जिसके वरे साथ Jude Bellingham was lord to Real Madrid ऐसे बहुत पर हो चुका है भाई already in the past यहाँपर Vinicius में message बेटे है to players Mbappé ने भी recently बोले that Vinicius messaged me considering Jorgen Klopp जा चुके हैं from Liverpool एक बहुती बड़े father figure है वो Trent के life में Trent ने खुद दिने बोला है that you know Jorgen Klopp has a very very big role in my life ठीक है में को debut दिया है उस manager ने and उस manager ने मेरे को इतना बड़ा player बना है भाई तो यहाँपर Trent you know शायद से सोच सकते है of leaving Liverpool because अब Liverpool जो है पूरी तरीके से rebuild पे उतर आएगी with Arne Slot in charge तो देखते हैं भाई क्या होता है क्या Trent Alexander-Arnold इस project इस नहीं Liverpool project का part बनेंगे mainstay बनेंगे captain बनेंगे यह सारी देखने वाली बादशीत होगी या फिर considering कि सिर्फ एक साल रहेगे उनके contract पे Madrid अभी invest करने को दो रहेगी I don't think so Madrid invest करेगी in 2024 on Trent they will try to get him as a free agent in 2025 जब तक वो 26 years के हो जाएंगे and बहुत ज़रूरी है Madrid के रहे कि वो एक long term successor डूण दे for Danny Carvall ठीक है तो यह सारी बात चीते हैं भाई यह सारी updates है with respect to Real Madrid I have a feeling I have a feeling कि शायद से considering कि इतना strong project Madrid ने build करा है we might just just get Trent Alexander-Arnold to Real Madrid but एक problem है भाई number 66 वो नहीं पहन पहेंगे but दोस्तों इसी के साद I would like to end the video अगर आप वीडियो एंट तक देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करते like करें इस वीडियो को and इसी के साद Halo Madrid इना नमाज हस्ता है फिनाल वामोश रियाल शूरूरूरूरूरूरू